Hello students, welcome to my channel तो अगर आप लोग भी थर्ड समस्टर में और आप मेडिवल हिस्ट्री पढ़ते हैं 2025 में आप लोग एक्जाम देने वाले हैं मेडिवल हिस्ट्री का जिसमें आपको पढ़ना है आधुनिक भारत का इतियास 1757 से लेकर 1950 तक तो देखिए भी थर्ड समस्टर में जो हिस्ट्री आपको पढ़नी है मेडिवल हिस्ट्री अगर आप लोग पढ़ते हैं तो आधुनिक भारत का इतियास आपको 1757 से 1950 तक पढ़ना है तो आज किस वीडियो में मैं भी थर्ड समस्टर हिस्ट्री के लिए महा संगराम डिवीजन क्रास लेकर आ गई हूँ एक्जाम 2024 पचीज के लिए तो जो भी शुर्ड समस्टर में हिस्ट्री का एक्जाम देने वाले हैं 2024 और पचीज में तो आज मैं उन्हें बता दू कि आज का ये वीडियो आपके लिए very very important है क्योंकि आज किस वीडियो में मैं उन्हीं question answer को बताने वाली हूँ जो hundred percent आपके परिच्छा में पूछे जाने वाले हैं और जो लगातार कई वर्सों से परिच्छा में पूछे गए हैं और ऐसे कौन से प्रश्ण हैं जो हर बार आते हैं कौन से प्रश्ण है जो repeat होते रहते हैं और जिनके आने के chances सबसे जादा हैं आपके परिच्छा में वह मैं आपको आज बताने वाली हूँ क्योंकि बच्छे बहुत जादा confused रहते हैं कि हमारी eight जो unit है उनमें से कौन सा topic कौन सा question very important है तो आज का यह जो वीडियो है उन सभी के लिए important है जो चाहते हैं कि इसी वीडियो को देख करके उनकी पूरी तयारी हो जाए आपकी जो एक से लेकर आर्ट तक की units है वो पूरा मैं complete करवा चुकी हूँ चलिए आपके महासंगराम revision class देख लेते हैं जहां से आपका 90% तयार हो जाएगा history का पूरा topic तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं आप चाहे किसी भी university से हो आपके लिए वीडियो helpful होगी क्योंकि हर university का सेल बस NEP 2020 के according सेम हो चुका है चलिए आपका पहला important question है पलासी का युदू पलासी का युदू मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ तो पलासी का युदू ऐसा ही परिच्छा में लिकर छोड़ देगा आपके लिए यह जो प्रश्ण है अती लगू लगू दिर्ग सभी के लिए महतपूर हैं क्योंकि यहाँ पे चीज़ें आपको समझाते हुए भी चलूंगी और long question के लिए अगर आप answer तयार करना चाहते हैं तो आप हमारे द्वारा provide की गई जो एक से लेकर आर्ट तक की युनिट्स हैं उनको जरूर देखें जो आर्ट तक की युनिट्स हैं उनमें मैंने पुरा long notes बनाकर आपको समझा दिया है जो आपके long answer के लिए काम आएगा objectives वाले भी वीडियों को पुरा देखेंगे क्योंकि lecture उनके लिए important होगा चलिए पलासी का युद्ध इस वेरी important topic तो पलासी का युद्ध तो 100% exam में आना ही आना है देखो पलासी का जो युद्ध था वो 23 जून 1757 इस वी को बिटीज सरकार British East India Company की सीना तथा बंगाल के नमाप सीराजुद दौला की सेना के मद्ध लड़ा गया था बंगाल के नमाप थे जिनका नाम था सीराजुद दौला और एक तरफ इनकी सेना थी और दूसरी तरफ British East India Company की सेना थी और इन्हीं दोनों के मद्ध ये व्युद्ध लड़ा गया था कंपनी की सेना का जो नित्रित्व है वो लाड कलाइफ कर रहा था लाड कलाइफ कौन था गवर्णर था ब्रिटिश और ये कंपनी की सेना को नित्रित्व कर रहा था और लाड कलाइफ नमाप के सेना पती मीर जाफर को नमाप बनाने की लालच में अपनी तरफ कर लिया था देखो बंगाल के जो नमाप सिराजुत दौरा थे उनके ना सेना पती का नाम था मीर जाफर तो जो इस टेंडिया कंपनी की सेना का नित्यत्व कर रहा था रोबर्ट कलाइव इसने कहा इसने इन से कहा मीर जाफर से कि आप हमारा साथ देदो अपने नमाव को धोका देदो हम तुम्हें नमाव बनाएंगे सिराज दौला को हरा डेंगे युद्ध में पलासी के युद्ध में और उसके बाद बंगाल का नमाव हम आपको बना देंगे तो मीर जाफर अब नमाब बनने की लालच में आ जाता है अब किसी को सेना पती से उपर का पत दिया जाएगा तो कोई भी रहेगा उसे लालच आएगा तो मीर जाफर को लालच आ गया और ये नमाब बनने की लालच में क्या होता है रॉबर्ट कलाइब से जाकर मिल जाता है और यह युद्ध जो था कमपणी की सेनद जी जाती है क्योंकि मीर जाफर जो सेराच दौला का सेनपती था उसने ही अपने नमाब के साथ गदारी कर दी और मीर जाफर का विश्वाजगात नमाब के हार का कारण बन जाता है और इस क कमपणी का काफी जाधा प्रभाव हो गया था और इसी तरह से धीरे धीरे बिटिस इंडिया कमपणी आगे बढ़ती चली जा रही थी भारत में अपनी सत्ता स्थापित करने में कामयाब होती जा रही थी और प्लासी के बाद जो बकसर का युद्ध होता है वो तो सबसे ब सबढ़ भारत में और तेज़ि से बढ़ गयी थी अगला आपका इंप्वाण का सत्याग्र चंपारन का सत्यागर है और देखो चैया माहत्मा गादी के नेट्व tempt नील को उगाया करते थे तो यूरोपीय लोग मतलब अंग्रेज थे वो उनका किसान का शोसर करते थे और चंपार्न आंदोलन मूल रूप से नील की खेटी करने वाले किशानों के खिलाफ किया गया था जो भी चंपार्न की जो आंदोलन था इसका मेन उद्देश क्या था कि नील की जो खेती करने वाले किसान थे उनके उपर अंग्रेजी सरकार का बहुत जादा शोतर होता था अंग्रेज इनके शोतर करते थे और इसी शोतर के खिलाप एक आंदोरन चलाया गया था महत्मा गांदी के नित्त में जिसको नाम दिया ग नागरण किसान अपने अपमान और शो सहन करने को अब तैयार नहीं थे इन्हों ने इतना ode पर शोतर बर्दास्ति किया यह लेकिन अब वो सब कुछ saatने को तैयार बिलकुल पारन दिले शी शुरूआता देख्याँ यह जंगह यह जिला है वहां के छंपारन दीले के जो रहने वाले किसान थे जो नील के खिदी किया करते थे उन पर अंग्रेश बहुत ज़्यादा शोसर करते तो उल्जी के शोषजड को समाप्त करने के लिए महात्मा गांधी जीन ने harsh आंधुलन का ने तुर्टव किया ऊसा अंद का नम का नाम दिया गया। छंपारन सत्यागरह , सत्यागरह को आंधुलन भी कहा जाता है। लेकिन छंपारन सत्यागरह है। नाम से famous हुआ जो 1917 इस्वी में चलाया गया था गांदी जी ने किसानों के साथ हो रहे अतियाचार का विरोध किया कि यह अतियाचार बंद करो जो किसानों के साथ तुम लोग कर रहे हो और यह आंदोलन सफल भी हो जाता है क्योंकि महत्मा गादी ने इस आंदोलन में बहुत पादक थे जो नील की खेती करने वाले किसान थे उत पादकों द्वारा अत्यदिक मुनाफे पर भी रोक लगा दी गई थी तो इस तरह से किसानों को इंसाफ मिलता है अगला आपका महत्वपूर कोस्टन है उन्नीस सो उन्नीस का भारत शासन अधिनियम क्या है यह सारत कु क्यों आप देखेंगे कि 1773 से ही बिटिस इस्ट इंडिया कंपणी ने अपना लिखित कानून और जो अधिनियम ता वो बनाना शुरू कर देती है सबसे पहले उसने रेग्यूलेटिंग एक्ट बनाया और उसी तरह से धीरे-धीरे हर वर्स अलग-अलग से अधिनियम पार बहुत इंपोर्टेंट है यह बिटिश संसत द्वारब पारित एक अधिनियम था जिसे मौन्टेग्यू चैंसफोर्ड सुधार के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इस अधिनियम के पारित होने के समय लाड मौन्टेग्यू भारत सचीव थे और लाड चैंसफोर्ड नाम इसका क्यों पड़ा क्योंकि उस टाइम भारत सचीव जो था उस वैक्ति का नाम था लाड मौन्टेग्यू और जो भारत का वैसराय था उसका नाम था लाड चैंसफोर्ड तो इन ही दोनों के नाम पर मौन्टेग्यू और चैंसफोर्ड के नाम पर इस अधिनियम को लग-अपिक पफिक्राइब पूरा डीटेर नोट आपको प्रॉआट कर दिया है आपकी पूरी क्लासे के लिए जरूर देखिएगा देखिए मैं हाँ संगराम रिवीजन क्लास है और इस क्लास में हम क्या समझ रहे हैं कि आपकी एक्जाम में तो 24 पसीस में कौन से टॉपिक आपकी इंपोर्टन्ट है और इक्जाम में आएंगे वह उन्हें टॉपिक को आज की वीडियो में कवर कर रही है जो इंपोर्टन्ट है आपके एक्जाम के लिए लेकिन मैं आपसे हर बार यह कहती हूं कि आप फुल क्लास जरूर क्या करने का फायदा यह है कि जो भी इस when दो इसन पर फ्रम सिसियों कе आने के क्या कारण थे देखो भारत में आने वाले अंतीम यूरोपीय वायापाओी अ शासन काल में भारत करने के उद्रिशेख की गयी दंप पर फ्रांसी सी इंडिया कंपनी की स्थापना की गई उस टाइम पर फ्रांस का जो राज़ा था वह लूइस सुलहमा था जो की एक निलंग को शासर था फ्रांस की करांती आप लोग आगे फोर समस्टर में पढ़ेंगे देखेंगे आप लोग किस तरीके से वहां के लोगों के साथ असमानता हैं थी समाज में गरीब लोगों का शोसर किया जाता था गरीब उसे टैक्स ही जाता था अमीरों को टैक्स की छूर थी और अभी इस तर स्खetzung करें से लिए तो 4 समस्टर की जो आपकी कि आधुनिक विश्व का इतियास हैँ अभी में भारत का इतियास पढ़े और प्रकुार्थllo가지고 पुशजिशीओ कि आने आगमन के बारे में इतना लिखेंगे फिर आप लिखेंगे फ्राइर सी उनने 1668 इस्वी में सूरत में अपनी पहली फैक्टरी इस्थापित की थी तो आप देखेंगे इस तरह से देखो यहांपर किस उध्यतेश ने की एक उध्येश के सहे लेकिन भारत में आने के बाद भारत की राजणीति-कस्थिति को देख्थे इनकी नियत बतल जाती है। और अपना अपना शासन करने का खौक सजा बैरते हैं ठीक यही क करनाटक के युद्ध के नाम से जाना जाता है और करनाटक का युद्ध तीन बार हुआ था जो करनाटक के छेत्रे में हुआ था इसलिए उसे करनाटक के युद्ध के नाम से जानते हैं तो वह टापिक भी मैंने कंप्लीट करा दिया है क्योंकि बहुत इंपोर्टेंट है अंग्रेजों के जीत के कारण क्या थे वो पूरा में वीडियो में कवर कर चुकी हो तो आप देख लिजेगा आपका अगला important question है ब्रहम समाज ब्रहम समाज इसे भी question आपका 100% आना ही आना है क्योंकि देखो आपको भी थर्ड समस्टर्मिनल डिफॉर्मेशन के बारे में भारतिया समाज में फैली जो अंद विश्वास कुरूतियां यह सब थी उनको समाप्त करने में अपना बहुत जादा इन्हों इसने अपना योगदान दिया तेको महान समाज सुधारग जिनका नाम था राजारा मोहन राए इन्होंने ही 20 अगस्त 1828 को करकत्ता में ब्रहम स ऑर समाज की स्थापना थी और ततकालीण भारतिया समाज में जो वयापत बुराइएं थी उनको दूर करने के लिए इन्होंने इस आंधुलन को चलाया था भारत में सती प्रता प्रचलित थी बाल वीवा प्रचलित था सती प्रता मतलब जिस महिला के पती की देथ हो जाती बिस्तिती महिलाओं की तो उन सभी चीजों को समाप्त करने के उद्यश से प्राहम समाज की स्थापना की गई थी और जो राजाराम मोहन राय जी थे ये एक इश्वरवाद में विश्वास रखते थे मतलब ये बहुत साले देवी देवता में विश्वास नहीं रखते थे इ प्रोस्ताहन देने का भी काम किया क्योंकि जिन महिलाओं के पती इद्यत हो जाती थी वो विद्वा हो जाती थी उन्हें उन्हीं की चीता में जला दिया जाता था तो राजाराम मोहन राय जी ने क्या किया लौड वीलियम बैंकिट की सहायता से इन सब चीजों को बंद करा और विद्वा पुनर विवा को भी योने प्रोस्ताहन दिया कि जिस महिला के पती इद्यत हो जाए उसे समाज में रहने का अच्छे से और दूसरी शादी करने का भी पूरा-पूरा अधिकार है तो इस तरह आप देखेंगे कि महिलाओं की सिती को उपर उठाने के लिए भी जाजारा मोहनराय जी ने बहुत अच्छे काम किये थे और इनके इब्रहम समाज का इसमें काफी जादा योगदान है इसा पर मैं पूल डिटेल क्लास अफ्लोड कर चुकी हूं जहां से आपका लांग आंसर तयार होगा तो आप ज़रू देखिएगा क्योंकि ये टॉपिक कोस्टन है बकसर का युदू दिस इस वेरी इंपोर्टन बकसर का युदू और पलासी का युदू एकदम लिख कर रख लिजे कि 100% ये आपसे पूछा ही पूछा जाएगा देखो मैंने आपसे क्या बताया था कि पलासी का युदू आ था उसमें मीर जाफर दोजा उसने नमाब से राजित दोला को धोका दे दिया जिससे वो हार गए और अंग्रेज जीत गए बकसर का युदू देखते हैं बकसर का युदू मीर कासिम की सेना अवद के नमाब शुजा उद दोला और ततकारिन मुगल बाश शाशा आरम दिवित की शहयुक्त सेना और इस्ट इ मीर कासिम जो की उस टाइम पर कया फिए बंगाल के नमाब थे इनकी सेना थी पहें जोता अवद की का नमाब शुजा उद दोला ता आप यह मत सोचीगा कि सिराज उद्वला जो पलासी के युद्व में था यहां पर दूसरा नमाब है शुजाउद्वला नाम है नाम देखिए शुजाउद्वला शुजाउद्वला और उस टाइम पर मुगल बाश्चा कौन थे शाह आलम द्वीतिय तो मीर कासिम पहुचते हैं अव शुजाउद्वला तयार हो जाते हैं उसके बाद ये ततकालिर मुगल बाश्चा शाह आलम द्वीतिय के पास दोनों जाते हैं मतलब क्या होता है कि ये तीनों लोग मिल करके अपनी एक सन्युक्त सेना बनाते हैं मीर कासिम शुजाउद्वला और मुगल बाश्चा साह आल अक्टूबर अच्छा देखो कहीं कहीं पर ये 22 अक्टूबर दिया जाता है कि युद्ध लड़ा गया था कहीं कहीं पर 23 अक्टूबर लिखा रहता है तो अब्जेक्ट वाले बच्चों को सब्सक्राइब हो जाएगी ना कि मैं हम कौन सा टिक करें के एक्जाम में देखो अगर ऑप्शन में 23 और 22 दोनों ना देकर 22 देदे तो आप 22 कर दीजेगा और कोई और देदे तो आप कोई भी किजेगा क्योंकि देखो दोनों देता है कहीं कहीं तो ठीक है दोनों चल तो आप अगर 22 देगा पेपर में अब्जेक्टिव में तो आप 22 पर ही टिक करिएगा यह मत सोचीगा कि 23 नहीं दिया है तो 22 गलत नहीं हो जाए ठीक है और 23 देगा तो आप 23 पर टिक कर दीजेगा तो 23 अक्टूबर 1764 इस वी को यह मीर कासिम की सन्युक सेना और इस्ट इ संयुक सेना एक तरफ अंग्रेज तब भी यह लोग हार जाते हैं और अंग्रेज जीच जाते हैं यह युद्ध भारत के इतियास में एक ऐसा मोर था कि अंग्रेजों की जो शक्ति थी उसमें और भी ज़्यादा व्रिद्धी हो गई और भारत में व्रिटीच आसन और यह के साथ की जाती है जिससे कि यह लोग अपने कई साले लाकों को अंग्रेजों को लोटाते हैं संदी की सर्थ ही थी और इलाबाद की पूरी संदी पर भी मैंने एक वीडियो बनाकर प्लेलिस्ट में एड़ कर दिया है तो आप देख लिजेगा यह जो बकसर का युदित बकसर की जो मोड है वह बहुत अजीब है एक ऐसा मोड की ब्रीटिस सरकार बहुत मजबूत हो गई तो बकसर की युदि भी आप रया जरूर कीज़ेगा डिस वेरी इंपोर्टेंट टॉपिक अगला आपका इंपोर्टेंग क्वेश्चन अपवय और और औरोधन यह आपक पुल्म होने से पहले बालकों को विद्याले की किसी भी कच्छा से अधीक उधिक के लिए रोगा जाना है और हर्टांग समीती ने अपवय और अरोधन को प्राथ में खिक्षा की सबसे बड़ी समस्या बता दिये अंत में समीती ने इनके निराकड के भी सुझाओ दिये हैं तो यह आपके लिए उधना इंपोर्टेंट नहीं है चलिए आगे बढ़ते हैं अगला आपके देखो महालना वारी वेवस्था इस पर वीडियो अपलोड कर दिये तेखो सबसे पहले ने आई अलग-अलग से रएत वाड़ी वेवस्था वाड़ी वेवस्था इस्थाह वां इस्थाय बंदवस्त तीन तरह यह जो धूघास पढ़ा लियां थी इस तरकार में आ देख लिए कि आप आज आए एक्जाम में तो कैसे अपना अंसर लेकें क्योंकि यह आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है इस ववस्ता के अंतरगत भूराजस्व पढ़ाली खेत के अस्थान पर प्रति गराम या जागीर के आधार पर निर्धालित किया गया था इस इस खेती पर टैक्स लिए जाता था उसकी जो रकम थी वो मुखिया गाओं का वसूल करके कोस में जमा कराया करता था इसके बारे में आप पूरी क्लास कर लेंगे तो आपके लिए और भी जादा अच्छा है जो मैंने करा दी है एक एक टापिक करा दिया है कुछ भी नहीं चोड़ा है सिफ इसलिए कि आप लोग अच्छे से पढ़ कर जाएं चलिए समस्त महाल या ग्राम सम्मिलित रूप से राजस को जमा करने हितु उत्तरदाई थे और यह प्रत्था अटारा सो एक इस्वी में आवत के छेत्र में और अटारा सो तीन से चार इस्वी के में मरा चेतर में भी इसको लागू कर दिया गया था अगला आपका important question है भारत में Danish company के अस्थापना का वरण कीजिए भारत में जो Danish company उसके अस्थापना का वरण इस वेरी important topic देखो जितने भी कंपनिया भारत में आई थी उनका जो पूरा करम है आने का वह आपको याद करना है कह किस कारण से भारत में आये तो जो आपसे पहली वीडियो में अप्लोड की है यूनिट नंबर वन का पार्ट वन वो आप जरूर देखेगा किस परपस से यह आये थे क्यों आये कैसे आये और कैसे समुंद्री मार्क की खोज भारत आने के लिए की गई वास्कोडी घामा के त्वारत जो पूर्टगाली ना भी था तो देखिएगा जरूर चलिए भारत में 1616 में डेनिश कंपनी आई थी और 1620 में इसने ट्रांक क्यूबर यानि कि तंजोर जिले में उन्होंने अपनी पहली फैक्टरी भी इस्थापित की थी 1676 में सीरंपूर बंगाल में दूसरी सीरी फ्रापित की फ्रांशीश्यों को अंग्रेजों के मद्यूद चलते शाहिए नहीं यहां विकास की अधिक सब्वाउनाही नहीं लग रही थी क्योंकि देखो अंग्रेज। और फ्रांसेसियों के लगातार योड़ हो रहा था संगर्स हो रहा था क्योंकि दोनों का मकसद यहां पे शातन करना था इनके बीच तो लगातार करनातक का योड़ हो रहा तो उस कारण Danish company को यह लगता है कि इनके भी जो युद्ध चल रहा है इस कारण हम भारत में विकास नहीं कर पाएंगे हमारी संभावना नहीं है क्योंकि यहीं आपस में लड़ी जा रहे हैं सीरमपूर को 1849 में अंग्रेजों को इन्होंने बेच दिया यह जो डेनिश ते सीरमपूर पे अपना कब्जा जमाया था तो यह अंग्रेजों को बेच देते हैं 1849 इसवी में और 1845 इसवी ट्रांक्यूबर और आने चोटी बस्तियों को भी बेच देते हैं और फिर यहां से चले जाते इनके अस्थापना के आने के बारे में आपको इतना ही याद पुछक्त करने की जरुवत नहीं है उत्य कर से इंगे तो इनको हादने की पुछेगा खर्नाटक के में आधुनिक भारत के इतियास में सबसे पहले यूनिट है यूरोपिया कंपणियों का भारत में आगमन तो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका यही है चलिए इसके आंसर को देखते हैं इस पर मैंने पूरी डीटेल वीडियो अप्लोड किये पूरी क्लास अप्लोड क इस्वी में पूर्टगाली नाविक वासको डिगामा ने 20 माई 1498 को कालिकट इस्थिद्बंदर गाह पर पहुच कर भारत आने के लिए एक नए समुद्री मार्ग की खोज कर दी थी 20 माई 1498 इस्वी से पहले अभी तक कोई भी ऐसा यूरोपिय व्यक्ति नहीं था जो समुद्री मार्ग के द्वारा भारत में प्रवेश किया था असको डिगामा पहला व्यक्ति था जिसने समुद्री मार्ग के द्वारा भारत में प्रवेश किया और भारत आने के लिए एक नई समुद्री मारग की खोश की अक्थर आपने की कोस्टन पढ़ेता हुए देखा होगा कि भारत की खोश किसने की तो आप लोग के मन में ख्याल कुछा आता होगा कि क्या भारत इससे पहले नहीं था आता है भारत की तो खो़श भारत हमेशा से था इससे पहले at माई 1498 में वासको डिगामा भारत वापार करने के उद्धै से आये, तो ऐसा नहीं है कि इससे पहले यूरुपकियों का भारत चाहता खिला, बिल्कुल होता था मगर अस्थर मार्ग से हो था लेकिन अस्थर मार्ग सी क्सितुनिया कि वहां अलिए देखेंगे मैंने पूरा युनिट नमबर 1 के पार्ट 1 में पढ़ाया है आप देख लीजेगा तो उसके बाद अस्थल मार्ग ब्लॉक हो जाता है बंद हो जाता है तो अब यूरोपिय लोग भारत के साथ वहापार करके काफी मात्रा में लाप कमाते थे तो इसलिए इन्हें करने के लिए मगर वह अमेरिका मतलब आप देखेंगे परहे टाइम में मैप नहीं होता था ना कि मैप देख आदमी सही दिशा में चला जाए तो कोलंबस भारत समझ कर आते हैं लेकिन वह अमेरिका नई दुनिया की खोच करते हैं उसके बाद वासको डिगामा निकलते हैं अगला कोस्चन देखेंगे भारत में कंपणियों के आगमन का करम क्या था आप करम याद कर लिजेगा कि क्लास में इसलिए शामिल कर दिया है कि मैं करम आपको याद करवा दूँ देखिए चार यूरोपिया कंपणिया भारत में आई सबसे पहले पुर्टगाल फिर डच अंग्रेज फ्रेंच मेरे साथ रिकॉल कीजिए पूर्टगाल डच अंग्रेज फ्रेंच पूर्टगाल आए 1498 में डच 5095 में अंग्रेज captures कर लिए आगमन का करम याद कर लिया हां बहुत बढ़िएya हैं इसलिए मैं शामिल किया यह पहुप्सटन और रटल profund लें को इन क कि सफलता के प्रहमुक कारण बताईएं Hebrew कि तेंगे जो जो Android tration के पास नहीं थे वह रिसूर्स जोते अंग्रिजों के पास थे करनाटक के युद में मैंने पढ़ाया भी है आपको को इंपोर्टेंट है बड़े ध्यान से समझेगा देखो पहला था कि अंग्रेजों की उन्नत वया पारी की सिथी के कारण उनकी सिथी अच्छी थी और युद लड़ने के लिए सिथी भी अच्छी होना जरूर थी जिससे जिदे में इनके हार मतब़की फ्रांसी के हार कからण बनती है और यही अच्छी इस्थीं अंग्रेजों की जीद को करनिwide दूसरा जीद कई का कारण था कि इस्ट इंडिया कंपasanel नेने के लिए स्थीं में ती जो इनका युद हो रहा था फ्रांसी सि Например के फ्रांसी सिसी जो कंपणी भारत में आई थी वो स्वैंग कोई भी नीड्रेज नहीं ले सकती थी और जो सरकार फ्रांस में थी वह नीड्रेज भारत भीजवत भीज़ती थी तो लिट्रें उसी पर काम करती थी इष्ट-India एंडिया कंपनी यह लड़त को रांगर जाए एंडिया कंपनी इसी कोई फ्रीडम जीत नहीं जीत हैं। अंग्रेजों की जीत का तीसरा कारण था कि इंगलेंड की सरकार द्वारा आवश्यक सहायता मिलने के कारण इस्ट इंडिया कंपनी की सिती सूध्रीड थी युद्ध किसे हो रहा है फ्रांसी सियों से तो इंगलेंड की जो शरकार थी आवश्यक पढ़ने पर जरूद पढ़ने पर वह अंग्रेजों की मदद करती थी भारतjenigen जिसे वो युद में जी सकें अगर जो फ्रांसीसी भारत में अंग्रेजों के साथ युद लड़ रहे थे तो जो अंग्रेज जीतते हैं फ्रांसीसी की हार हो जाती है चौतर अंग्रेजों की जीत का कारण है कि अंग्रेजों की नौ सैनिक शक्ति सबल थी जिनके कारण उनको लगातार सफलता मिले थी इनके पास अच्छे अच्छे सैनिक थी जो युद्ध को जीत जाते तो यह सारे चार मतपूर कारण अगले आपका important question भारत में किस यूरोपीय शक्ति का भारत में सबसे पहले आगमन हुआ था तो कौन सी यूरोपीय शक्ति भारत में सबसे पहले आई थी तो देखो यूरोपीय शक्तियों में पुर्तगाली कंपणी ने भारत में सबसे पहले प्रवेश किया और भारत के लिए नहीं समुद्री मालगी की खोज भी पुर्टगाली वयापारी वास्कोडिगामा ने 20 मही 1498 इसमी में की थी और भारत के पश्चमी तड़ पर इस्थित बंदरगाह जो कालीकट है वहां पर पहुचते हैं और वास्कोडिगामा का स्वागत उस समय कालीकर के जुत्त कालिक शासन थे जिनका नाम था जमोरीन उन्होंने वास्कोडिगामा का स्वागत भी किया था भारत में आने वाली पहली यूरोपिया शक्ति या यूरोपिया कंपनी पूर्टगाल थे याद रखेगा अगला आपका सोथा इसले मैं महा संगराम रिविजन क्लास में उन्कलूट कर दिया अगला आपका इंपॉर्टेंटम सुधार आप तैयार कर दिजे गार्टे मेंत dentist सुधारा एक आधिनियम जिसको 1900 का अधिनियम कहा जाता संव भारतिय सनवैधनिक वैवस्ता में परिवर्तों हेतु 1909 इसवी में एक अधिनियम पारित किया गया जिसे माडली मिन्टो सुधार अधिनियम भी कहा जाता है और पहली बार भारत में प्रिथक निर्वाचन पराली की शुरुआत भी की गई थी मारले मिंटो सुधार को 1909 का अधिनियम कहा जाता है नोट कर लीजेगा अगला आपका important question है regulating act सबसे पहला जो act बनाया गया वो था regulating act आपने अभी 1909 का अधिनियम देखा मारले मिंटो सुधार जो की important है और सबसे पहला जो act बनाया गया था वो था regulating act जो 773 में बनाया गया था संसत्रत और 73 का regulating act British East India Company की गतिवीदियो से संबंदित पहला संसद्य कानून था पहला अभी तक बिटेस इस इंडिया कंपणी ने कोई ऐसा अधिनियम नहीं बनाया था जो लिखित हो और यह question आपके लिए बहुत-बहुत important है 100% important है टाप लेवर का question एक्जाम 2024 के लिए आज किस महा संग्राम revision class का हर question important है तो आप सभी को याद कीजेगा किसी question को ignore करने की कोशिच मत कीजेगा और इतनी आसान चीज़े ना history को आप कहानी की तरह समझो आपके लिए क्या है सब कहानी या बना बना के लिख लेंगे आप इसको समझेंगे हाड है हाड है मुझसे नहीं हो सकता तो देखो जी कोई बीचित अगर आप खुल से टॉफ बनाएंगे न तो आपको और भी ज़्यादा टॉफ लगेगी आप यह सोच लिजे कि यहाँ इजी है और हमारी मैम हमें जब कहानी की दरह समझा रही है तो हमारे लिए तो बहुत इजी है चलिए इस पाइबाद और उनकी शहायता के लिए चार सदसी या पढ़िसत्का मी गठन किया गया था जो गवर्नर जनरल की शहायता करेंगे और मदरास और बंबय के गवर्णर थे उनको बंगाल के गवर्णर जनरल के अधीन कर दिया गया तो आप देखेंगे जितनी भी आक्ट democratic होती थी वह बंगाल से शुरू हो थी क्योंकि बंगाल सबसे बड़ा प्रान था और देखो जब regulating act लाए गया तो बंगाल के गवर्नर को जब गवर्नर जनरल बना दिया गया और मदरास और बंबई प्रेसिडेंसी के जो गवर्नर थे वो अब इनके अधीन रहेंगे किसके बंगाल के मतलब यह भी बंगाल के अधीन और यह मतलब इनका जो में पावर होगा इन कंबिस्तर की जो संदी थी वो 25 अप्रेल 1809 को रजीत सिंग और इस्ट इंडिया कंपनी के बीच हुई थी और उस समय लाड मिंटो प्रतम भारत का गवर्नर जनरल था लाड मिंटो प्रतम नोट कर लिजे इस संदी के द्वारा शतलज पार की पंजाब की रियासतें अंग् लिया गया तो यह संदी की शर्त थी इसलिए संदी को आप नोट कर लिजे इंपोर्टेंट है नेक्स आपका इंपोर्टेंग क्वेस्टन है फ्रांसीज को डियल मीडा इस वेरी इंपोर्टेंग क्वेस्टन फ्रांसीज को डियल मीडा जो था पुर्तगाल का वाय सराय था forehead यहांपर वाईशरICAE Nuked करते हैंतों पूर्टीगाल से वाईशराइ आते हैं First to Franciscode Almeida यह आपके आती लगू में पूछ सकता है ,France को d.Almeida . इतना ही लिक्क भर छोड़के पेपर में अब को समझ जाना है कि क्या लिख ना इनके पारे में उनके आपको लिखना यहां पे जो मैं आपको पिताने वाली। हो a WA के यह पूरा कर aurait निहीं हर अब इस नहीं देख लो पुटल टुटल के प्रतरम के यह यह उभरत में भारत वे इनका आगमन हुए था 1505 इस्वी में ये भारत आते हैं पुर्टगाल के पहले वाय सराई बन गे इनका नाम था फ्रांसिसको डी अलमीडा और 1509 इस्वी था कि भारत में वाय सराई के पत पर काम करते हैं इसे पुर्टगाली सरकार की और से यह निर्देश दिया गया था कि वे भारत में ऐसे दुरूग का निर्मार करें जिनका उड्दिश्सित सुरचा नाओ कहीं हिद माहसागर के वायापार पर पुर्थगाली नियंतरर भी अस्थापित करना हो पुर्दगाल जो सरकार थी उसमें फ्रांसिसको डियालमीडा को या आदेश दिया कि भारत में ऐसे दुरुग को बनाओ ऐसे दुरुग का दिनमार करो जो सिल्फ उनके उद्देश की सुरत चाहीं न करे बलकि हिंद महासागर पर भी अपना पूरा नियंतरर जमाले देखो आएंगे तो उनसे टैक्स लिया जाएगा तो फ्रांसिसको डियालमीडा ने क्या किया उसने एक निती अपनाई उस निती का नाम है नीले जल या शांत जल की निती नीले जल की नीती या शांत जल की ब्लू आटर पालिसी जिसको कहा जाता है यह फ्रांसिसको डियालमीडा के टाइम से आपको कुछ याद रखना है तो इसकी निती याद रखना है जो उसने हिंद महासागर पर अस्थापित करने के लिए लगाई थी यहां पे आप देखो नीले जल या शांत जल की निती इसका उद्देश ये था कि इस निती के दौरा इन्होंने पुर्तगालियों अब अधर जितने वे देशों की यूरोपीय कंपनिया भारत आती थी तो वह उनसे टैक्स लेते थे और आप देखो भारत के भारत में आ रहा है कोई और टैक्स ले रहा है कोई और पुर्तगाली आप देखो टैक्स के थूप भी कमा रहे हैं इन्होंने हिंद महासागर पर भारत के मसाले अपने साथ लेकर जाएंगी तो उन्हें उनकी इजासत मैं यह कुछ भी करें एकर यूरोप नहीं जा सकती वहाइज जाने मिद्व होता तक यह आप क्लास कर दिया है बता है कि फूर लॉजिक तौ आप पूरी क्लास कर लीजएगा प्रांसिस्को पढरे में इतना important है तो आप इतना तयार रखिएगा आज की वीडियो में जितने भी question बताएं है very very important है तो आप इन सभी को note कर लिजे, screenshot कर लिजे, याद कर लिजे ये महा संगराम revision class आपके लिए बहुत important है और history के लावा भी आपके B.E. के other जितने subject हैं उनकी भी मैंने पूरी new syllabus के according class complete करा दिये पूरी units को और महा संगराम revision class मैं लगातार सभी के upload कर रही हूँ तो आप हमारे channel पे visit करके जरूर देखिएगा अब मिलते हैं next video के साथ